सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे इस चैनल super nerd में। तो मॉन्स्टरवर्स के अंदर हमें 2014 से लेके अभी तक टोटल चार मूवीज़ देखने को मिल चुकी हैं, जहां मॉन्स्टरवर्स की चौथी मूवी यानी कि Godzilla vs Kong अभी कुछ दिनों पहले ही थिएटर्स में रिलीज़ हुई और इस मूवी ने जो है कह सकते हो कि स्टोरी टेलिंग और हर चीज़ों के मामले में बाकी सभी मूवीज़ से ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस दी है। तो आज की इस वीडियो में जो है मैं कह सकता हूँ कि Godzilla vs Kong का रिव्यू करने वाला हूँ। मैं अपने ओपिनियंस तुम लोग के साथ शेयर करूँगा कि मुझे ये मूवी कितनी ज़्यादा पसंद आई, क्या चीज़ें मुझे इस मूवी में अच्छी लगी, क्या चीज़ें मूवी मूवी में मुझे अच्छी नहीं लगी। सो ये वीडियो सच में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। So without wasting any more time चलिए शुरू कर लेते हैं आज के इस अमेजिंग वीडियो को। तो अगर तुम लोग मुझे मेरे पुराने चैनल से फॉलो कर रहे हो तो तुम लोग को ये पता होगा कि मैं मॉन्स्टरवर्स का काफ़ी बड़ा फ़ैन हूँ और एज अ मॉन्स्टरवर्स फ़ैन मुझे 2019 की Godzilla king of the monster movie बहुत ही ज़्यादा पसंद आई थी। लेकिन मैं ये भी जानता हूँ कि इस मूवी में काफ़ी ज़्यादा कह सकते हो कि जो वीक पॉइंट था वो था इस मूवी का फर्स्ट हाफ। एक तरीके से कह सकते हो कि Godzilla king of the monster का जो फर्स्ट हाफ था वो काफ़ी ज़्यादा स्लो था, जिसकी वजह से जो है इसका फर्स्ट हाफ काफ़ी ज़्यादा बोरिंग भी बन जाता है। लेकिन सेकेंड हाफ में वो चीज़ हमें देखने को मिली थी जो मॉन्स्टरवर्स फैंस काफ़ी सालों से देखना चाहते थे। बट अगर मैं आऊँ Godzilla vs Kong मूवी के ऊपर तो इस मूवी ने जो है पूरा का पूरा ओवरऑल रिव्यू ही बदल के रख दिया है मॉन्स्टरवर्स को लेके। अब जो मॉन्स्टरवर्स के अंदर एक्चुअल में सबसे ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम रही थी वो था कह सकते हो कि इसका फेस, जहाँ पे कह सकते हो कि जो मॉन्स्टरवर्स के अंदर हमें जो भी तीन मूवीज़ देखने को मिली हैं उनमें से जो है मूवीज़ में एक काफ़ी बड़ा प्रॉब्लम यह था कि ह्यूमंस के पार्ट को काफ़ी ज़्यादा लंबा खींचा जाता था और बेमतलब के लिए जो है उसे उनके उन्हें जो है ज़्यादा स्क्रीन टाइम दिया जाता था, जबकि उनके कैरेक्टर में उतना ज़्यादा कह सकते हो कि वेट भी नहीं होता था, उतना ज़्यादा कह सकते हो कि वैल्यू भी नहीं होता था। बट सबसे बड़ी चीज़ ये है कि मॉन्स्टरवर्स में जो है सबसे बड़ा रोल उनके टाइटन्स, उनके काइजूस का है, जिन्हें उतना ज़्यादा स्क्रीन टाइम नहीं दिया गया था। और अगर उस बेसिस से देखा जाए तो Godzilla vs Kong जो है इस चीज़ को पूरे तरीके से गलत साबित कर देती है, जहां Godzilla vs Kong काफ़ी फास्ट बेस पे चलने वाली मूवी है और इस मूवी ने जो है पूरे तरीके से वो चीज़ जो है करके दिखाई जो चीज़ें जो है कह सकते हो कि मॉन्स्टरवर्स को पहले करना चाहिए था उनकी दूसरी मूवीज़ के अंदर, लेकिन फिर भी देर आए दुरुस्त आए। अब अगर देखा जाए तो Godzilla vs Kong के अंदर जो है हमें टोटली एक मॉन्स्टरवर्स बैटल देखने को मिला, एक बेहतरीन मॉन्स्टरवर्स बैटल देखने को मिला और मूवी फुल एक्शन पैक देखने को मिली। साथ ही साथ जो मूवी का स्टोरी टेलिंग था, जो मूवी के स्टोरी टेलिंग का तरीका था वो भी बहुत ही ज़्यादा मुझे बेहतरीन लगा। अब ओवरऑल इस मूवी को लेकर जितनी भी एक्सपेक्टेशंस थी मेरी वो सभी चीज़ें कह सकते हो कि एक हद तक फुलफिल हुई। जो जो चीज़ें मैंने सोची थी मूवी से रिलेटेड कि मूवीज़ में हमें क्या देखने को मिलेगा, उनमें से हर चीज़ तो नहीं, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें ही सही होते हुए नज़र आई। जो चीज़ कह सकते हो कि एक काफ़ी अच्छी सेटिस्फैक्शन वाली चीज़ निकल के आती है कि अगर तुम किस मूवी किसी मूवी से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन बना लो और फिर तुम्हें वो मूवी जो है तुम्हारे एक्सपेक्टेशंस पे खड़े उतरते हुए देखने को मिले तो वो मूवी बिल्कुल वर्थ इट होती है। और Godzilla vs Kong ऐसी मूवी निकल के आती है, जहाँ यहाँ जो है कह सकते हो कि इस मूवी के नाम से ही हमें पता चल गया था कि इस मूवी में जो है हमें फाइनली गॉडजिला और कॉन्ग आपस में भिड़ने के लिए देखने को मिलेंगे और इस मूवी में इसको काफ़ी अच्छे तरीके से पोर्ट्रे किया गया है।
साथ ही साथ मूवी में जो बीजीएम यूज़ किए गए हैं वो भी कह सकते हो कि टाइम टू टाइम बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन तरीके से किए गए हैं। मूवी के एक्शन सीक्वेंसेस, मूवी के जो मॉन्स्टर्स के बैटल्स हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त हैं। और इन सब के अलावा मूवी में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पॉइंट ये निकल के आता है कि मूवी का सीजीआई बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। इसी वजह से इस मूवी का जो है कह सकते हो कि असली मज़ा तुम्हें थिएटर में ही देखने को मिल सकता है। और ओवरऑल मूवी की स्टोरी टेलिंग ये तो है कि थोड़ी बहुत प्रिडिक्टेबल तो लगती है, बट तुम मूवी को पूरे तरीके से इंजॉय करोगे और मूवी में पूरे तरीके से घुल जाओगे, जिसकी वजह से तुम जो है अपनी प्रिडिक्शन को एक वक्त पे भूल भी सकते हो। इसी वजह से मुझे ये मूवी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। अब इस मूवी में मुझे कुछ ड्रॉबैक्स भी लगे हैं, जैसे कि ये मूवी बहुत ही ज़्यादा फास्ट बेस में चलती है, यानी कि इस मूवी को थोड़ा स्लो किया जा सकता था, लेकिन अगर इतना भी ये लोग स्लो कर देते तो हो सकता था कि ये मूवी भी जो है Godzilla king of the monsters और बाकी जो है मॉन्स्टरवर्स की मूवी की तरह थोड़ी हमें हल्की बोरिंग सी फील होती, जहाँ बाकी तीन मूवीज़ में कुछ ना कुछ ऐसे कह सकते हो कि मेजर फैक्टर्स रहे हैं जिसकी वजह से फैंस जो है उन मूवीज़ को उतना ज़्यादा अप्रिशिएट नहीं करते हैं जितना बाकी सिनेमैटिक यूनिवर्स की मूवीज़ को किया जाता है। लेकिन अगर हम लोग आए Godzilla vs Kong के एक और मेजर ड्रॉबैक के ऊपर, तो वो ये चीज़ है, जैसे मैंने पहले बताया कि मूवी हल्की फुल्की प्रिडिक्टेबल है। मतलब अगर तुम जो है मॉन्स्टरवर्स के काफ़ी बड़े फ़ैन हो, तुमने काफ़ी सारी थ्योरीज पढ़ रखी हैं, थ्योरीज बना रखी हैं, तो तुम ऑलरेडी ये चीज़ जान ही चुके होगे कि मूवी में क्या होने वाला है। अब मैं यहाँ मूवी को तुम्हारे लिए स्पॉइल नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं एक तरीके से बता रहा हूँ कि अगर तुम लोगों के पास तुम्हारी खुद की एक्सपेक्टेशन थी, तुम्हारी खुद की थ्योरीज थी, तो हो सकता है कि वो थ्योरीज कई हद तक सच निकले। और इस मूवी को देखने से पहले जो है मेरी भी काफ़ी सारी थ्योरीज थी, मैंने भी काफ़ी सारी थ्योरीज पढ़ी थी, और इसी वजह से कह सक मैं ये कह रहा हूँ कि जो मेरी एक्सपेक्टेशंस थी मूवी को लेके वो पूरे तरीके से फुलफिल हो गई है। तो ओवरऑल ये मूवी बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। कॉन्ग के कैरेक्टर को इस बार और भी ज़्यादा बेहतरीन तरीके से दिखाया गया है, और गॉडजिला के कैरेक्टर में भी कह सकते हो कि हमें काफ़ी ज़्यादा कह सकते हो चेंजेस वगैरह देखने को मिले हैं। और ओवरऑल तुम लोग ये जान ही चुके होंगे कि मूवी के अंदर हर चीज़ें को हर चीज़ों को बहुत ही बेहतरीन तरीके से पोर्ट्रे करने की कोशिश की गई है, जिसमें एक हद तक जो है कह सकते हो कि मॉन्स्टरवर्स की ये फिल्म कामयाब हो निकल के आती है। अब अगर तुम लोगों ने इससे पहले कोई भी मॉन्स्टरवर्स की मूवी नहीं देखी है और तुम लोग Godzilla vs Kong देखना चाहते हो, तो मैं तुम लोग को यही सजेस्ट करूंगा कि इससे पहले जो तीन मूवीज़ रिलीज़ हुई हैं उन तीनों मूवीज़ को तुम देख लो, ताकि तुम्हें मूवी को के बारे में अच्छे से जानने को मिले और कैरेक्टर्स के बारे में अच्छे से जानने को मिले। अदरवाइज़ ये हो सकता है कि तुम में से अगर कोई बंदा ऐसा हो जिसने मॉन्स्टरवर्स से इससे पहले की जो तीन मूवीज़ आई हैं वो नहीं देखी और डायरेक्ट Godzilla vs Kong देखने चले गए, तो तुम एक बहुत ही बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग में फंस सकते हो। तो उसी के लिए तुम लोग जो है इस मूवी से पहले गॉडजिला और कॉन्ग द स्कल आइलैंड और Godzilla king of the monster movie देख लो, जिसके बाद तुम इस मूवी को पूरे तरीके से एंजॉय कर पाओगे। और अगर मैं आखिर में बात करूँ इस मूवी से रिलेटेड अपने रेटिंग्स की, तो मैं इस मूवी को दूंगा एट आउट ऑफ टेन। अब मैं इसकी रेटिंग बढ़ा भी सकता था, लेकिन मैंने इसकी रेटिंग थोड़ी कम इसलिए रखी है क्योंकि ये मूवी मेरे हिसाब से और ज़्यादा लंबी बनाई जा सकती थी और ज़्यादा स्क्रीन टाइम दिया जा सकता था कैरेक्टर्स को, जो कह सकते हो कि थोड़ा बहुत मेजर ड्रॉबैक है, बट ओवरऑल मूवी बहुत ही बेहतरीन है। और एक्शन सीक्वेंसेस के बारे में तो मैं कुछ कह ही नहीं सकता हूँ, जो मॉन्स्टर बैटल्स हैं इसके अंदर वो हद से ज़्यादा बेहतरीन है।
सो गाइज ये था मेरा review Godzilla vs Kong movie को लेके। I hope so कि तुम्हें मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को अपना थम्स अप देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और चैनल पे नए आए हो तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब भी कर लेना। यूँ तो मैंने मॉन्स्टरवर्स के ऊपर जो है ज़्यादा वीडियोज़ नहीं बनाई है इस चैनल पर, लेकिन मैं ट्राई करूँगा कि आगे मैं मॉन्स्टरवर्स को लेकर और भी वीडियोज़ बनाऊँ। वेल, इस मूवी को देखने के बाद ये तो कहना मुश्किल है कि मॉन्स्टरवर्स का आगे फ्यूचर क्या होने वाला है, लेकिन हम लोग ये होप कर सकते हैं कि हमें फ्यूचर में और भी ज़्यादा प्रोजेक्ट्स देखने को मिले जो और भी ज़्यादा बेहतरीन हो। सो गाइज आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलूंगा तुमसे ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, stay tune, stay awesome.